बच्चों, आज मैं तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ। एक गाँव में किशन नाम का एक किसान रहता था। वह बड़ा भोला भाला और नेक आदमी था। सब लोग उसकी नेकी की तारीफ़ करते थे। जो कोई मेहमान उसके घर आता, वह उसका बड़ा स्वागत सत्कार करता था और अपने घर से कभी किसी को निराश जाने ही नहीं देता था। अपनी अच्छी आदतों के लिए वह दूर दूर तक प्रसिद्ध था। किशन के पास एक अरबी घोड़ा था। वह घोड़ा जितना दिखने में सुंदर था, उतना ही दौड़ने में भी तेज था। Mangal Singh डाकू ने जब उसे देखा तो उस घोड़े को देखता ही रह गया। उसने मन ही मन सोचा कि यह घोड़ा मेरे पास होना चाहिए था, मुझे किसी तरह इसे हथियाना चाहिए। यह सोचकर उसने बीमार साधु का वेश बनाया और किशन के घर आ गया और कराहता हुआ आह आह थर थर कांप रहा था। किशन ने उसे सहारा दिया और उसे अपनी पलंग पर लिटा दिया, रजाई ओढ़ाई और पीने के लिए गर्म दूध भी दिया। किशन ने उसकी बड़ी सेवा की। शाम को Mangal Singh ने कहा कि अब मैं थोड़ा सा ठीक हो गया हूँ, मेरा आश्रम यहाँ से लगभग 20 किलोमीटर दूर है। कई दिनों के सफ़र के कारण बहुत थक गया हूँ। यदि तुम अपना घोड़ा मुझे दे दो तो मैं आराम से आश्रम में पहुँच जाऊँगा। आश्रम पहुँचते ही मैं तुम्हारा घोड़ा वापस भेज दूँगा। किशन ने मना करना तो सीखा ही नहीं था। उसने तुरंत घोड़े पर जीन कसकर उसे दे दिया। वह घोड़ा दौड़ता चला गया। किशन उसे अब दूर तक जाते हुए देखता रहा जब तक वह उसकी आँखों से ओझल नहीं हो गया। जब कई दिनों तक घोड़ा वापस नहीं आया तो किशन ने संतोष कर लिया। उसे समझ आ गई कि घोड़ा अब हाथ से चला गया। उसे मालूम भी हो गया कि वह Mangal Singh डाकू ही था, उसका गिरोह भी था। इस जानकारी के बाद किशन ने सब कुछ भुला देना ही उचित समझा। अचानक एक दिन Mangal Singh किशन को पास के एक गांव में मिल गया। वह उसे देखकर बहुत घबरा गया और उसने वहां से भाग जाना चाहा, लेकिन किशन ने बड़े प्रेम से उसका हाथ पकड़ के अपने पास बैठा लिया और बोला, देखो घोड़ा तो तुम ले ही गए हो, मगर मेरी एक बात मानो कि तुम भूल कर भी किसी से इस घटना का जिक्र मत करना, नहीं तो लोग एक दूसरे पर विश्वास करना छोड़ देंगे। इससे ज़रूरतमंदों को बड़ी तकलीफ होगी। Mangal Singh पर किशन की इस बात का बहुत असर हुआ। उसकी आंखें शर्म के मारे नीची हो गईं और वह तुरंत वहां से चला गया। अब अगले दिन किशन ने देखा कि Mangal Singh घोड़ा लिए हुए उसकी तरफ आ रहा था। घोड़ा बांधकर वह किशन के पैरों पर गिर पड़ा और माफ़ी मांगने लगा और बाद में कसम खाने लगा कि वह इसके बाद किसी को भी धोखा नहीं देगा।